स्वागत है दोस्तों आपका Unacademy में। मैं Dr. Ambuj Mittal आपके सामने फिर से एक नया टॉपिक लेके आया हूँ। आज मैं आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन सॉल्व कराऊंगा Firearm के ऊपर। So let's crack NEET PG. Start करने से पहले थोड़ा अपने बारे में, थोड़ा Unacademy के बारे में बता देता हूँ। मेरा नाम Dr. Ambuj Mittal है और मैं West Bengal University of Health Science का एलुमनाई रह चुका हूँ मैं। And soon after my pass out मैं टीचिंग लाइन से जुड़ गया था। मैंने बहुत सारे स्टूडेंट्स को उनके मंजिल तक पहुँचाया है। सो, आज जैसे मैंने आपको बताया, मैं Burn और Firearm Injury के ऊपर मैं प्रीवियस ईयर के कुछ क्वेश्चन सॉल्व करवाऊंगा आपको। थोड़ा Unacademy के बारे में जान लेते हैं। Unacademy में भारत के टॉप एजुकेटर्स आपको neet pg की प्रिपरेशन करवाएंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं अलग-अलग सब्जेक्ट्स के लिए अलग-अलग एजुकेटर्स हैं यहाँ पे, वो डिफरेंट डिफरेंट कोर्सेज भी लेंगे, ये आपकी स्पेशल क्लासेस भी लेंगे। जैसा आप देख सकते हैं डिस्कशन इमेज बेस के थ्रू aiims के, एनाटॉमी के, ये सारे आप देख सकते हैं। पूरा कोर्स यहाँ पे आपको अलग-अलग एजुकेटर्स आपको कवर करवाएंगे। यहाँ पे आपको mock test, free mock test मिलते हैं। यहाँ आप अपने प्रिपरेशन इवेल्युएट कर सकते हैं कि आप उस टेस्ट, टेस्ट में कैसा करते हैं। वो एक जो टेस्ट हैं वो एकदम neet pg के पैटर्न के हिसाब से रहेंगे, तो आपको किसी चीज़ की दिक्कत नहीं आएंगी। इसमें बहुत फ्लेक्सिबल शेड्यूल्स हैं। अगर मान लीजिए आप इंटर्न हैं, आपको पोस्टिंग पे जाना है, आप कोई क्लासेस मिस कर देते हैं तो भी आपको दिक्कत की कोई बात नहीं है, आप बाद में भी उसको देख सकते हैं अपने हिसाब से, जब चाहें आप इसके अंदर अपनी प्रिपरेशन कर सकते हैं। लैंग्वेज की बहुत अच्छी आपको प्रेफरेंस मिलती है, आप कोई भी लैंग्वेज चूज़ कर सकते हैं। इंग्लिश है, हिंदी है, मलयालम है, तमिल है और भी बहुत सारी लैंग्वेजेस में आप अपनी प्रिपरेशन कर सकते हैं। इसमें क्विजेज़ हैं, इन, इन क्विजेज़ के थ्रू आपको पता चलेगा कि आपको कितना आता है, आपका इससे काफ़ी स्टेमिना बूस्ट होगा। अगर आप बहुत ज़्यादा रिमोट एरिया में भी रहते हैं तो भी आपको घबराने की कोई बात नहीं है, आपको बस इंटरनेट कनेक्शन की ज़रूरत है और आप हमसे डायरेक्टली जुड़ेंगे। तो इसका मतलब ये हुआ कि लर्न एनी टाइम एनीवेयर। आपको बस करना ये है कि आपको Unacademy Learning App को इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद आपको Subscription लेने हैं। Subscription में भी आपको डिफरेंट ऑप्शंस मिल जाते हैं। 1 मंथ का है, 3 मंथ का है, 6 मंथ का है, 12 मंथ का है, 24 मंथ का है। अगर आप 24 मंथ का लेते हैं जिसकी, अ, जो टोटल फीस है वो 40,000 है, लेकिन अगर आप मेरा कोड यूज़ करते हैं L I V E D R A M, तो ये आपको सिर्फ 36,000 का पड़ेगा। इसका मतलब ये है तुरंत 10% का आपको डिस्काउंट मिल जाएगा।
ऐसे में और भी कोर्सेज़ की अगर मैं Subscription की बात करता हूँ तो थ्री मंथ का है। थ्री मंथ का जैसे आप देख सकते हैं, आपको ये मेरा कोड लगाने के बाद L I V E D R A M ये आपको पड़ेगा सिर्फ इलेवन थाउजेंड टू हंड्रेड फिफ्टी का। और अगर आप सिक्स मंथ का लेते हैं तो मेरा कोड यूज़ करने के बाद ये आपको पड़ेगा सिर्फ एटीन थाउजेंड का। ऐसे अगर एक ईयर की बात करता हूँ, वन ईयर की बात करता हूँ मैं, तो मेरा कोड यूज़ करने के बाद L I V D R M ये आपको पड़ेगा सिर्फ ट्वेंटी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड का। और जैसे मैंने बताया आपको दो साल का जो कोर्स है, Subscription है, वो आपको सिर्फ थर्टी सिक्स थाउजेंड का पड़ेगा मेरा कोड यूज़ करने के बाद। ध्यान रखिएगा मेरा जो कोड है वो है L I V E D R A M बस। तो चलिए let's crack NEET PG. आज का जो क्वेश्चन है वो लेते हैं। Burn के टॉपिक से है ये। A twenty four, a twenty five year, एक minute, A 25 year female was found in room with 100% burns on her body. The tongue was protruding out. Body was in pugilistic attitude with heat rupture, peeling of skin and heat hematoma and heat fracture of skull. Carboxyhemoglobin was 25% and soot particle were present in trachea. Which of the combination of two finding will establish that the burn was anti-mortem in nature? Different scenario दे रखा है, इस सिनेरियो के बेस पे इस, इस जो डिफरेंट डिफरेंट चीज़ बता रखी है उसके बेस पे आपको बताना है कि ये एंटी मॉर्टम इन नेचर है कि नहीं। ऑप्शंस के बारे में देख लेते हैं, जैसे aiims का क्वेश्चन है, ऑप्शंस के बारे में देख लेते हैं। Heat hematoma and heat rupture, heat fracture of skull and peeling of skin, heat hematoma and pugilistic attitude and carboxy haemoglobin 25% and soot particle in trachea. तो चलिए इस, इस क्वेश्चन के बारे में थोड़ा जानते हैं। जो postmortem finding of death due to burning जो है, अगर स्पेसिफिक फाइंडिंग अगर जो पाई जाती है तो वो एंटीमार्टम बर्निंग कहलाती है। तो जो प्रेजेंस ऑफ सैक है, ये जो एक, एक निमोनिक है ये, इसके बेस पे आप पता कर सकते हैं कि ये एंटीमार्टम डेथ है कि नहीं। तो जो ये सैक हिल है इसके बारे में जानते हैं। S for soot in upper respiratory tract, A, A से albumin and chloride containing vesicles, C, C है कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन इन ब्लड, फिर से सी है हीलिंग एंड ग्रेनुलेशन, फिर एच, एच है हीलिंग एंड ग्रेनुलेशन, आई है इन्फेक्शन, फिर एक और आई है इंक्रीज्ड एंजाइम रिदिमा, और एल है लाइन ऑफ रेडनेस। इन सब में जो सबसे जो स्पेसिफिक आंसर जो होगा वो आपका होगा D carboxy haemoglobin and soot particle in trachea. ये, ये अगर चीज़ है तो ये स्पेसिफिक करता है कि जो Burn है, जो जो डेथ हुई है Burn के थ्रू, वो एंटीमार्टम इन नेचर ही है। तो इसका जो आंसर है वो हो गया डी। तो जो नॉन स्पेसिफिक में है वो भी देख लेते हैं। पुजिलिस्टिक एटीट्यूड होगा due to coagulation of protein, heat haematoma, heat fracture और हीट रप्चर या फिर स्प्लिट। लेकिन जो स्पेसिफिक है एंटीमार्टम के लिए वो उसका जो प्रेजेंस ऑफ सेक हिल, ये चीज़ आपको ध्यान रखना पड़ेगा। तो इस क्वेश्चन के हिसाब से जो आंसर है वो है D, carboxy haemoglobin 25% and soot particle in trachea. Next question पे आते हैं। In a completely charred body at autopsy, medical officer can say that the burn are antemortem if he can find. ये क्वेश्चन मैंने इसलिए रखा है ताकि आपको डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शंस का पता चले। तो चलिए, जैसे पिछले जो ये डायग्राम था, ये जो चार्ट था, टेबल थी, इसके अंदर जो चीज़ है, इसके अंदर जो स्पेसिफिक है वो है soot in upper respiratory tract. तो जो इसका आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए, वो हो जाएगा A, soot in respiratory passage. आपको यही जो फ्लो चार्ट है इसी से ही आपको पूरा ध्यान रखना पड़ेगा कि इससे आपके काफ़ी सारे क्वेश्चंस सॉल्व हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Heat rupture is characterized by. Heat rupture के बारे में पहले आपको पता होना चाहिए। हीट रप्चर जो है वो है इन सीवियर बर्निंग और charring skin splits frequently due to tension which is known as heat rupture. यानी कि अगर स्किन स्प्लिट करती है टेंशन के द्वारा, ज़्यादा अगर हीट होती है तो उसको हीट रप्चर बोलते हैं। तो इसके जो फीचर्स हैं वो हैं प्रेजेंस ऑफ इंटैक्ट, हाँ, presence of intact nerves, blood vessel and connective tissue in the floor running across the rupture from side to side. Second है प्रेजेंस ऑफ क्लॉटेड ब्लड या फिर bleeding in fissure and surrounding tissue since heat coagulates blood in vessels. Third है एब्सेंस ऑफ ब्रूजिंग और other sign of vital reaction in the margin या फिर मार्जिन्स आर इरेगुलर। तो ये चारों पॉइंट आपको याद रखने पड़ेंगे। तो जो इसके जो ऑप्शंस हैं, regular margin, irregular margin, rupture blood vessel, rupture blood RBC या फिर क्लॉटेड ब्लड। इसका जो अप्रोप्रिएट आंसर जो होगा वो है मार्जिन्स आर इरेगुलर, क्योंकि बाकी इसके अंदर वो अप्रोप्रिएट नहीं आएंगे, तो मार्जिन्स आर इरेगुलर। तो जो इसका आंसर है वो है A, sorry B, irregular margins. ये हो गया इसका आंसर।
ये सारे जो मैंने आपके लिए ढूंढे हैं ये सारी चीज़ें, इसके आप नोट्स बना लें और इससे आपको लास्ट टाइम में रिवीजन के लिए आपको बहुत हेल्पफुल होगा। नेक्स्ट आता है compressed air is use to fire lead slug is in. Compressed air किस में यूज़ किया जाता है, अगर मैं शॉर्ट में देखूं तो, तो इसका जो आंसर है उसके बारे में जानते हैं। Air rifle and air pistol release shoot shot और petals which are propelled by compressed air या फिर गैस। तो कंप्रेस्ड एयर या फिर गैस के थ्रू दो आते हैं, air rifle and air pistol. तो इसके अंदर ऑप्शंस देखते हैं, ऑटोमेटिक पिस्तौल है, रिवॉल्वर है, एयर राइफल है एंड शॉटगन है। तो जैसे कि इसके अंदर आप देख सकते हैं एयर पिस्तौल इसके अंदर आंसर नहीं है, ऑप्शन में नहीं है, एयर राइफल है, तो इसका जो आंसर हो गया वो हो गया सी, एयर राइफल। ये भी आप एक जगह अपने नोट्स बना सकते हैं। तो हमें इसके अंदर दो ऑप्शंस का पता चला, एयर राइफल और एयर पिस्तौल, ये जो है कंप्रेस्ड एयर का यूज़ करते हैं। तो and some weapon use cartridge of liquid C O two as a propellant. तो आप ये भी एज अ नोट में लिख सकते हैं कि लिक्विड सी ओ टू भी एज अ प्रोपेलेंट यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, in which of the following weapons empty cartridge case is ejected after firing. Empty cartridge case is ejected, ये है इंपॉर्टेंट लाइन, तो चलिए इसके बारे में जानते हैं। Pistol is rifled handgun with short barrel in which fire cartridge case is automatically ejected and usually remain at scene of crime. तो ये चीज़ हमें ध्यान रखनी पड़ेगी। और बाकी, अ, रिवॉल्वर और पिस्तौल दो टाइप के शॉर्ट बैरल राइफल्स होते हैं। तो जो रिवॉल्वर होता है वो loading of cartridge into the cylinder, fired cartridge case required to be remove by hand. ये जो ओल्ड मूवी में हम देखते थे ब्लैक कलर की गन, गोल सी, आ, उसके अंदर सिलेंडर होता था, उसके अंदर एक एक गोली डाली जाती थी वो। और एक होता है pistol, fired cartridge case is automatically ejected. तो इसका जो आंसर हो गया वो हो गया सी, पिस्तौल, क्योंकि इसके अंदर automatically empty cartridge case is ejected after firing. तो इसका आंसर हो गया सी।
पिस्तौल। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Which of the following bullets leave a visible mark in path so that a person can see it? हमें इसके अंदर डिफरेंट डिफरेंट बुलेट्स के बारे में जानना पड़ेगा, तो चलिए जानते हैं। एक होता है टेंडम बुलेट, जिसको हम पिगी बैंक बुलेट भी कहते हैं। Are the two bullets eject one after the other. Tandem bullet, tandem bullet option A. B है ट्रेसर बुलेट। ट्रेसर बुलेट है leaves a trace of visual mark in path so that the person can observe the strike. तो ऑप्शन देखते, क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following bullet leaves a visual mark in the path so that the person can see it. So इसका आंसर हो गया आपका बी, ट्रेसर बुलेट। बाकी ऑप्शंस भी देख लें, दमदम बुलेट या फिर, अ, इंसेंडरी बुलेट्स। ट्रेसर बुलेट के बारे में बता दें, रिकोशेट बुलेट वो होता है जो कहीं से स्ट्राइक करके वापस आ जाएगा। एक यॉर्निंग बुलेट होता है, उसको वो होता है in, in one which travel in an irregular fashion. तो जैसे कि आप यहाँ पे, अ, चार्ट डायग्राम में देख सकते हैं, रिकोशेट होता है ज-, जब कोई बुलेट स्ट्राइक करके बाउंस होके चला जाता है। यॉर्निंग होता है इरेगुलर, ये अपना रिवॉल्व करता रहता है, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं। यॉर्निंग होता है travel in an ir-, travel in an irregular fashion. टम-, टम्बलिंग बुलेट होता है अपने ही एक्सेस पे गोल गोल घूमती रहती है। ये जैसे अगर मान लीजिए ये इसकी पूरी एक्सेस है, तो यहीं पे ही इसी एक्सेस पे ही बुलेट कभी ऐसे कभी ऐसे कभी ऐसे कभी ऐसे करके गोल गोल घूम घूम के जाती रहेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। In tandem bullet the number of bullets fired is. Tandem bullet वो होती है कि जिसके अंदर एक ही केस से दो बुलेट निकलती हैं, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं टेंडम बुलेट, इसको piggy bank, piggy back bullet भी कहते हैं। Two bullets eject, two bullets ejected one after the other. तो जो इसका ऑप्शन हो गया वो हो गया two B. Different type of bullet के बारे में, टम्बलिंग बुलेट है, अ, जो इसके अंदर ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको टिक मार्क करवा देता हूँ। हाँ, एक ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, गटर बुलेट भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पहले के जो दो केस थे, ये जो तीन है ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये ये और ये आप इसके अंदर इसके नोट्स बना सकते हैं, यहाँ से भी आप नोट डाउन कर सकते हैं, इससे आपको लास्ट टाइम पे रिवीजन में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा। डमडम बुलेट के बारे में भी जैसे ऑप्शंस में था उसमें पहले देखते हैं ऑप्शन। डमडम बुलेट वो होता है a jacketed bullet with its nose tip chiselled और cut off to expose the core and it expand on the impact. यानी कि अगर मैं देखूं तो बुलेट के अंदर काफ़ी ऐसे सारे आगे से होता है, अगर मान लीजिए बुलेट है तो ये एक्सपेंड कर जाएगी, ये जो हिस्सा है ये एक्सपेंड कर जाएगा। ये इसलिए होता है design to increase in diameter और एक्सपेंड अपॉन स्ट्राइकिंग। इससे क्या है, ज़्यादा ये घातक हो जाती है बुलेट जब किसी विक्टिम या किसी पर्सन के ऊपर जब ये जाती है तो। A bullet fired from a gun is not released, it is ejected out with the sub subsequent shot, it is known as. यानी कि जब पहली बार फायर किया तो नहीं रिलीज हुआ, जब अगली बार जब किया तब जाके वो रिलीज हुई। तो इस चीज़ को हम जैसे जानते हैं, इसको बोलते हैं हम टेंडम बुलेट, इसको हम बोलते हैं टेंडम बुलेट। टेंडम बुलेट का दूसरा नाम था piggy back bullet. Bevelling of inner table of skull is found in, bevelling के बारे में जानते हैं थोड़ा। When a bullet, when a bullet tra- traverses the skull, the aperture in the bone differ in relation to the outer and inner table. The defect is large in the direction in which the bullet travels. अगर हम बेवेलिंग की बात करें तो यहाँ पे जो क्वेश्चन पूछा गया bevelling of inner table, inner table के बारे में पूछा गया है, तो जो बेवेलिंग इनर टेबल ये जो है वो यहाँ पे है, यानी कि एंट्रेंस वाउंड के अंदर बेवेलिंग होती है इनर टेबल में। तो चलिए देखते हैं ऑप्शंस क्या क्या हैं। Firearm entry wound, firearm exit wound, drowning या फिर इन्फेंटिसाइड। तो इसका हो गया option A, firearm entry wound, option A. आप जो स्क्रीन पे जो दिया गया है आप इसको जो है अपने नोट्स में लिख लीजिए, इससे आपको लास्ट टाइम में एकदम मदद मिलेगा, क्योंकि एकदम शॉर्ट में है, कंसाइज में है, एकदम क्रिस्प है, आपको एकदम ज़्यादा ढूंढने की जरूरत नहीं पड़ेगी, इससे आपके क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे। F G, F F G, F F F G use to describe, ये एफ के बारे में थोड़ा जानते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं गन पाउडर तीन टाइप के होते हैं, smokeless powder, smoke producing powder या semi smokeless powder. Smoke producing powder के अंदर भी दो टाइप हैं, एक ब्लैक पाउडर, ब्लैक पाउडर के अंदर है it is describe in F G, F F G, F F F G and so on. तो एफ जो है फाइननेस को डिनोट करता है, डिपेंड ऑन the size या फिर फाइननेस ऑफ द ग्रेन।
तो चलिए देखते हैं। तो ये हमारा था black powder, smoke producing powder. तो चलिए देखते हैं ऑप्शन में क्या है, primer, cartridge, black gun powder या बेस ऑफ फायर आर्म। तो जैसे हमने देखा था इसका आंसर है ब्लैक गन पाउडर, तो इसका आंसर हो गया C, black gun powder, C answer. PGI का क्वेश्चन है, लेकिन तब भी जरूरी नहीं कि एक से ज़्यादा ही हो, कभी कभार एक ऑप्शन भी ठीक होते हैं पीजीआई में। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, black gun powder made of. Black gun powder के बारे में पूछा गया है। तो जैसे हम यहाँ पे देख सकते हैं black powder, black gun powder, इसका एक बहुत अच्छा सा निमोनिक है जिसका नाम है पीसीएस। पी है पोटेशियम नाइट्रेट, चारकोल और सल्फर। तो ये ऑप्शंस देखते हैं, पोटेशियम नाइट्रेट, चारकोल और सल्फर पाउडर। सेलुलोज नाइट्रेट और बेरियम सल्फेट नहीं है, तो सिर्फ ये तीन हैं। पीजीआई का क्वेश्चन है तो एक से ज़्यादा अधिक भी हो सकते हैं, तो इसका आंसर हो गया A B C. F G, F F G, F F F G use to describe, ये मैंने फिर से रखा है ताकि आपको डिफरेंट ऑप्शंस का पता चले, और पीजीआई का है जिससे आपको कंफ्यूजन भी हो सकता है, लेकिन इसका आंसर जैसा हमने पढ़ा था ब्लैक गन पाउडर। प्राइमर नहीं होगा, कार्ट्रेज नहीं होगा, वैड नहीं होगा। तो देखा आप, आपने सिर्फ इस छोटे से चार्ट से काफ़ी सारे क्वेश्चंस हमारे सॉल्व हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, constitute of black gun powder is all except. यहाँ पे एक्सेप्ट के बारे में पूछा गया और पहले वाले क्वेश्चन के अंदर जैसे वो पीजीआई का था उसके अंदर कंपोनेंट पूछा गया था, इसमें एक्सेप्ट के बारे में पूछा गया है। aiims का क्वेश्चन है ये। तो जैसे हमने देखा था निमोनिक था पीसीएस, निमोनिक था पीसीएस, पी से था पोटेशियम नाइट्रेट, सी से था चारकोल, एस था सल्फर। तो एक्सेप्ट पूछा गया तो सी हो गया इसका आंसर, सी आंसर। तो देखा है पीसीएस एक छोटे से निमोनिक से हमारा ये क्वेश्चन सॉल्व हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। In firearm injury entry wound blackening is due to. Firearm injury में एंट्री वुंड अगर ब्लैकनिंग होती है वो किसके थ्रू होती है, तो चलिए जानते हैं। Blackening of entry wound is due to fine carbon particle in smoke. तो स्मोक इसके अंदर ऑप्शन में देखते हैं, पहला है फ्लेम, दूसरा है हॉट गैसेस, तीसरा है स्मोक, अनबर्न पाउडर। तो जैसा हमने देखा इसका आंसर है जो ब्लैकनिंग होती है वो होती है सी, स्मोक।
सी स्मोक आंसर। बाकी भी देखते हैं इफेक्ट क्या क्या होते हैं, किसके थ्रू होते हैं। जो टैटूइंग होती है, जो जो टैटूइंग होती है वो होती है अनबर्न और पार्शली Burn गन पाउडर की वजह से। जो ब्लैकिंग जैसा अभी बताया स्मोक की वजह से, स्क्रॉचिंग होती है हीट की वजह से, और जो सिंजिंग ऑफ हेयर यानी कि जो हेयर जो Burn होते हैं वो होते हैं फायर की वजह से। तो देखा आपने, ये इस छोटे से टेबल से भी हमारा एक क्वेश्चन सॉल्व हो गया। एंट्री वुंड और एग्जिट वुंड के बारे में भी एक छोटा सा चार्ट है यहाँ पे। अगर हम साइज़ की बात करें, अगर हम साइज़ की बात करें तो साइज़ एंट्री वुंड में स्मॉलर होगा लेकिन एग्जिट वुंड में बड़ा होगा। मार्जिन की बात करें तो इन्वर्टेड होगा लेकिन एग्जिट वुंड में इवर्टेड होगा। जो हेमरेज होगा वो लेस होगा, प्रोट्रूजन ऑफ फैट जो होगा वो एब्सेंट होगा, और जो एग्जिट वुंड में होगा उसमें प्रेजेंट होगा। हेमरेज यहाँ पे लेस होगा और एग्जिट वुंड में ज़्यादा होगा। जो बोन स्कल होगा वो होगी स्मूथ, लेकिन जो एग्जिट जो वुंड होगा उसके अंदर होगा bevelled edge. Singeing, blackening, burning, tattooing, abrasion, contused या फिर ग्रीस कलर, ये सारा एंट्री वुंड में पाया जाता है, यहाँ पे प्रेजेंट और यहाँ पे एब्सेंट। एंट्री वुंड भी दो तीन टाइप के हैं, कॉन्टैक्ट शॉट, क्लोज शॉट और डिस्टेंस शॉट। इसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं, इसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं। जैसे कॉन्टैक्ट शॉट में नो बर्निंग, दो नो शूट, नो टैटूइंग, लेकिन जो क्लोज शॉट होगा उसमें सराउंडेड बाय शूट या फिर ब्लैकनिंग या फिर शो टैटूइंग, और जो डिस्टेंस शॉट होगा वो नो बर्निंग, नो टैटूइंग और शूट, ये सब नहीं होगा, लेकिन और लेकिन इसके अंदर पाया जाएगा। Large and irregular stellate, stellate shape जो होता है वो थोड़ा ऐसा स्टार शेप होता है। इसके ऊपर मैंने क्वेश्चन दे रखा है, अभी फिर से हम उसको रिवाइज करेंगे। Stellate wound may be seen in which of the following bullet wound injury? Contact shot, contact wound, close shot, distance shot या टू फीट डिस्टेंस। इसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं। जैसे मैंने आपको बताया जो स्टेलेट शेप जो होता है वो ऐसा स्टार शेप होता है, ऐसा स्टार शेप होता है जैसा आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसके माथे पे ऐसा स्टार शेप बना हुआ है, इसको स्टेलेट शेप बोलते हैं। तो स्टार शेप या फिर स्टेलेट शेप जो होता है, शेप जो होता है वो contact entrance gun shot wound के अंदर पाया जाता है। तो जो इसका आंसर हो गया हो गया ए, कॉन्टैक्ट वुंड। हालांकि जैसे यहाँ पे देख सकते हैं contact head enter wound result in stellate star shape. Next question की बात करते हैं। Derma nitrate test is done for the detection of. Derma nitrate test के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। डर्मा नाइट्रेट या फिर पैराफिन टेस्ट भी बोलते हैं उसको। It is use to determine if a suspect has discharge a firearm. The blow back power powder residue deposited on the back of the palm and web of the allied fire, fire hand were collected on paraffin cast and tested for nitro, nitrate using di, diphen, diphenylamine reagent. तो अगर हम ऑप्शंस की बात करते हैं तो गन पाउडर रेसिड्यू, जैसे ऑप्शन ए हम देख सकते हैं यहाँ पे gun powder, powder residue, gun powder residue के लिए हम डर्मा नाइट्रेट टेस्ट यूज करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, gun shot residue on hands can be detected by. तो जैसे हमने बोला जो गन पाउडर है उसका रेसिड्यू हैंड पे कैसे हम डिटेक्ट कर सकते हैं, aiims का क्वेश्चन था ये, ये हम डर्मा नाइट्रेट टेस्ट की वजह से हम डिटेक्ट कर सकते हैं। एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की बात करते हैं, bullet is picked up with toothed forceps, hand, scissor या फिर नीडल। हम किससे हम बुलेट पिकअप करते हैं क्राइम सीन पे। हालांकि इसका आंसर बी है हैंड, तब भी इसके बारे में थोड़ा हम जानते हैं। Precautions during recovery of bullet, हम क्या-क्या प्रिकॉशंस लेंगे रिकवरी करने के लिए बुलेट को। Bullet should be remove with bare finger hands और rubber tip forceps and toothed metal forceps should not be used. ये हम इसलिए यूज़ नहीं करते हैं ताकि वो डिसफिगर ना हो जाए, इससे हमें फिर बुलेट को पहचानने में, आइडेंटिफाई करने में दिक्कत आएगी। Recover bullet should, should be dried, इसको हमें धोना नहीं चाहिए। Should not be washed as it would remove any powder या फिर ब्लड स्टेन रिमूव कर सकता है। जो इसके अंदर स्टिक अगर होंगे चिपके हुए ब्लड, वो वॉश करने से धुल सकते हैं, तो हमें हमेशा रिकवर करने का उसको ट्राई करना चाहिए। तो इसका आंसर है बी हैंड, या फिर अगर ऑप्शन में अगर होता रबर, अ, टिप अगर होती तो उससे भी, तो रबर टिप फॉरसेप ऑप्शन में नहीं है, सिर्फ हैंड ऑप्शन में है, तो इसका आंसर हो गया B hand, B. Next question पे आ, आते हैं। Commonest organ to be injured in primary blast injury is. Primary blast injury के बारे में बता देता हूँ। ये हालांकि सबसे ज़्यादा ऑर्गन जो इन्वॉल्व होता है वो हॉलो ऑर्गन होते हैं, तो एक लंग जो है काफ़ी एक हॉलो ऑर्गन माना जाता है। तो जो एयर ब्लास्ट के केस में जो हॉलो ऑर्गन्स हैं, air filled hollow organs, tympanic membrane या फिर ear drum, ear drum, lungs, Middle ear, eyes, bowel, mesentery या फिर ब्रेन। तो जैसे ऑप्शंस में लंग का ऑप्शन दिया गया है तो उसका आंसर हो गया लंग। तो हमें ये सारे बाकी ऑप्शंस भी देखने पड़ेंगे ताकि ये जो है हम अगर कोई और ऑप्शन आता है तो हमारा उसमें हमें कन्फ्यूजन ना हो। अगर हम ऐसे ये जो ये तो एयर ब्लास्ट था, एयर ब्लास्ट में ये सारे ऑर्गन इन्वॉल्व रहते हैं, लेकिन अगर हम अंडर वाटर ब्लास्ट की बात करते हैं तो उसमें सबसे पहले गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट बहुत कॉमनली इन्वॉल्व होता है। सॉलिड ब्लास्ट की अगर बात करें तो उसमें स्केलेटन सबसे मोस्ट कॉमन ऑर्गन इन्वॉल्व होता है। तो अगर हम इस क्वेश्चन की बात करें, यहाँ पे प्राइमरी ब्लास्ट इंजरी के बारे में पूछा गया है जो कि हॉलो ऑर्गन में इन सब में जो है वो है लंग्स, तो इसका जो आंसर हो गया वो हो गया ए लंग्स, ए लंग्स आंसर। अगर यहीं पे और ऑप्शंस होते हैं, पीजीआई का क्वेश्चन होता है, जैसे मान लीजिए टिम्पेनिक मेम्ब्रेन, तो टिम्पेनिक मेम्ब्रेन वगैरह भी इसके आंसर होते। थोड़ा इसके बारे में और थोड़ा जान लेते हैं। ब्लास्ट इंजरी तीन चार टाइप के होते हैं, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी या क्वाटरनरी। प्राइमरी होता है rapid crushing over pressure, pressure की वजह से होता है ये। तो अगर मान लीजिए कभी क्वेश्चन में आए primary injury, primary blast injury is due to pressure, अगर उसमें के अंदर ऑप्शन है तो प्रेशर उसका आंसर हो जाएगा। Damage to hollow organ such as ear, eye, lungs या फिर जीआईटी। सेकेंडरी जो होता है, सेकेंडरी ब्लास्ट इंजरी जो होती है वो फ्लाइंग डेब्री की वजह से होती है। जो, जो फ्लाइंग, जो उड़ उड़ के जो मलबा आता है उसकी वजह से पंक्चर होता है, लेसरेशन हो सकता है। जो टर्शरी होता है वो होता है blast wind, victim throw in air, जैसे पुरानी मूवीज़ में दिखाते हैं कहीं ब्लास्ट होता है तो कैसे विलेन या फिर जो गुंडे लोग होते हैं वो हवा में उड़ के गिरते हैं, तो उस, उस गिरने की वजह से जो फ्रैक्चर या ब्लंट ट्रॉमा होता है उस वो होता है टर्शरी। क्वाटरनरी होता है any complication factor not in the other three categories. अगर मान लीजिए कोई ऐसी कैटेगरी जो इन तीन में नहीं आती उसको क्वाटरनरी बोलते हैं, और वो होता है Burn, क्रश इंजरी, हिस्टोटॉक्सिक एनॉक्सिया या, या फिर रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम। तो देखा ये छोटे से चार्ट से, ये छोटे से चार्ट से हमारे काफ़ी सारे क्वेश्चन इससे भी सॉल्व हो जाते हैं। वीडियो एंड करता हूँ एक छोटे से मोटिवेशनल वीडियो, अ, पिक के through. The struggle you are in today is is developing the strength you need for tomorrow. आप जो अभी स्ट्रगल कर रहे हैं वो कल की स्ट्रेंथ बनेगी। तो आज अगर आपने स्ट्रगल नहीं किया, इस टाइम में अगर आपने स्ट्रगल नहीं किया तो जो आपका आने वाला भविष्य है उसमें आपको काफ़ी दिक्कत हो सकती है। इसलिए अभी की मेहनत पूरी ज़िंदगी रंग ला सकती है। तो इसलिए आप खूब मन लगा के मेहनत करिए ताकि आपको बहुत अच्छा आपका फ्यूचर ब्राइट हो।
एंड करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप यूट्यूब के let's crack NEET PG channel को आप सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि आपको नई नई वीडियोस का आपको नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और हाँ, मेरा कोड यूज़ करना मत भूलिएगा, L I V D R A M, इससे आपको तुरंत टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। Thank you.